नमस्कार चट्टिसगर कौशेले भूमी में बहुत स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ प्रियांका मिश्रा बुल्टिन की करेंगे शुरुआत चट्टिसगर विधानसभाद चुनाओं के लिए राजनितिक दलों में घमासान जारी है चुनाओं में जीत के लिए बीजेपी 80 चोटी का जोर लगा रही है आलम यह है कि ना सर्फ इस्थानिये नेताओं बलकि देश भर के सैकड़ो अनुभवी नेताओं को बीजेपी ने चट्टिसगर के चुनाओी समर में जोग दिया है और जीत के लिए चारों तरफ से फिल्डिंग करती हुई दिखाई दे रही है देखे हमारी खास रिपोर्ट 36 गड़ का सियासी पारा हाई है तैयार याज जोरो पर है बीजेपी सत्ता में वापसी के लिए बेकरार है तो कॉंग्रेस भुपेश के चहरे पर कमबाक का नारा दे रही है बाकाईदा बीजेपी ने तो 36 गड़ में विधान सभाग चुनाओं के लिए आउट्सोर्सिंग की रणीती तैयार कर ली है जिसके चलते पहली बार आचान सहिता लगनी से पहले देश भर से बीजेपी के 220 बड़े नेताओं की फौज अगले दो महिनों के लिए 36 गड़ में अपना डेरा जमाएगी और चुनावी समर में बीजेपी की नईया पार लगाने में जुट जाएगी अब ही पेश भगेल जी को बहुत चीज़े नहीं पचेगी यानि उनको खुद बोलने के लिए कोई समान बचा नहीं है इसलिए अगर हम कमरे में बैटक करेंगे तो भी कहते हैं जन्ता नहीं आरे इसलिए करे अब पता नहीं कि मैं खुद कोर कमिटी की बैटक लेने जाता हूँ, कल रेली भी होगी प्रतार में जी तीन तारीकों जगदलबुर में आने वाले तो ये लगाता है, भुपेश जी के पास अपनी पार्टी की चिंता करें, हम क्या करें, क्या नी करें, उनको पहले दिन से मेरे आने के बाद ही चुटकी ली है, और ये कहते हुए कि तीन कम पड़ गए, तभी तो चुनावी नईया पार लगानी के लिए, बीजेपी को अब 220 की जरूरत आन पड़ी है, कॉंग्रिस का तो ये भी दावा है, कि जब बीजेपी आला कमान को ही, 36 गर बीजेपी संगठन और यहां के नेता पर भरोसा नहीं, तो जनता को इन पर भरोसा क्यों होगा? अब यह चाहते हैं कि जो इनके चुनाव का संचालन है, उसको भी में बाहर के नेता को देखे रखा हुआ है, चुनाव प्रभादी भी मन्सुग मंडविया को बना के रखा हुआ है, और अब हर विधान सबस शेटों में भी बाहर के नेताओं को जिम्मेदारी दे रहे हैं कुल मिला कर देखना दिल्चस्प होगा कि बीजेपी के अनुभवी नेताओं को कमान के बाद भी चटीजगर में कॉंग्रेस का स्थानियवात चलता है या बीजेपी की आउट्सोर्सें, राइपुर से विकासियादों की रिपोर्ट मुक्यमंत्री भूपेश बगेल ने ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि 220 क्या, 440 आएं सभी का स्वागत है 36 गर के संस्कृतिक उत्थान को देखें, यहां कि संस्कृती सभिता उन्हें बहुत प्रभावित करेगी और पता भी चलेगा कि 15 साल की घलतिया इतनी बड़ी थी कि प्रदेश में चुनाव लड़वाने के लिए नेता भी नहीं बचे तो 36 गर के मुख्यमंत्री भुपेश बखेल का ये ट्वीट सामने आया है जिसमें साफत और पर उन्हेंने लिखा है कि लगता है कि तीन बड़े कम पड़ गए हैं यही वज़े है कि बीजेपी को 220 की जरुतार पड़ी साथी साथ है उन्हें ट्वीट में ये भी लिखा है कि 220 क्या 440 भी आजाएं तो 36 गर में 36 गर की संस्कृतिक उत्थान को देखें यहां की संस्कृति को देखें लेकिन भारतिये जंता पार्टी के चाहे कितने भी नेता बाहर से आजाएं 36 गर की जंता इस बार चुनावी लए में जो विकास की लए है उससे डगमगाने वाली नहीं जग्दलपुर में कमिशनर श्याम धावडे ने आयुक्त कारेयाले में सभाकक्ष में लोक निर्मार जल संसाधन शिक्षा लोक स्वास्त यांत्रिकी क्रिशी संबद्ध विभाग सही कई विभागो की समिक्षा बैठा के लिए कमिशनर ने कहा कि आगा में विधान सभा निर्वाचन कारे की सहूलियत है तूस सभी सड़कों को दुरस्त किया जाए साथी आदश अचार सहिता लागू होने के पहले स्विक्रत निर्मार कारेयों को प्रारम करना सुनिश्चित किया जाए साथी उन्होंने जल जीवन कारेयों से हो रही क्षती ग्रस्त सड़कों को ततकाल सुचारू रूप से ठीक करने के भी निर्देश दी बलगांपुर जले के कोट सारी गाओं के जंगल में जहाडियों में नवजाद बच्ची पाई गई है बच्ची का जहाडियों से रिस्क्यू करकर लिकर आई साथी साथ उसे जुला चुकित साले में भरती कराये गया है जहां पर नवजाद बच्ची का इलाज जारी है आयुश्मान भाव कारिकरम में जुला बस्तर जुगदलपूर के सामुदाइक स्वास्त केंद्रिम आयुश्मान हेल्थ मेला एम रक्तदान शिवर का आयुजुन किया गया जिसमें लोगों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया मुख्य चुकित्सा एम स्वास्त अधिकारी डॉक्टर आर के चतुरवेदी ने बताया है कि इस शिवर में 133 मरीजों की स्वास्त की जाच की गई जिसमें 15 बीपी की मरीज 12 मदुमे की मरीज ओरल कैंसर की मरीज पाए गए शिवर में 15 आयुश्मान कार्ड वित्रण 10 यूनिट रक्तदान एवं 8 अंगदान प्लेस के गए बारत सरकार सूचनायम प्रसारन मंताले केंद्रीय संचार ब्यूरू क्षेत्री क्राले जगदरपुर की उड़ से बस्तर जिले के आसना वा जोर्बदर में स्वच्छता ही सेवा पर जागरुपता का संदेश दिया गया कारेकरम में केंद्रीय संचार ब्यूरो के बीएस धूरूफ के द्वारा सवच्छता ही सेवा पर जानकारी दी गए आपको बता दे कि प्रधान मंत्री के द्वारा गांधी जी के 150 वी जैन्ती पर सवच्छता ही सेवा की कारिक्रम की शुरुवात की गई है जिसमें बताया गया है कि मुख्य रूप से स्वेम को परिवार को महले को गाउं को वंकार स्थलों को स्वच्छ बनाने के लिए सब को आ गयाना चाहिए जिससे स्वच्छ भारत अभियान को सफल बनाया जा सके मुही कारिक्रम में स्वच्चता की शपत भी दिलाई गई साथ ही स्कूल परिसर की गंदिगी कोश्च्रम दान के माध्यम से स्वच्च कराया गया बस्तर संभाग मुख्याले जिघ्दलपुर के नस्दी ग्राम बस्तर ब्लॉक में नवखाई जोहार भेट करने बस्तर विधायक अपने विधानसभाक शेक्तृक के ग्राम पंचाय गौर्ण पॉचे जहां पर बस्तर आधिवासी विकास प्राधिकरण के अध्याक्षम बस् प्रतिनिधियों के द्वारा गाजी बाजी के साथ स्वागत किया गया बतादे कि जन सम्मूं के साथ एक किलोमेटर पैदल चलकर बगेल देव गुड़ी पहुचे जहां माता दंतेश्वरी और ग्राम देवी की पूजा अर्चनाकर सभी लोगों के लिए एक सुक्सम्रदी क कामना की इस द्वारान उन्होंने नवा खाई त्योहार की बधाई एवं शुपकामनाई भी दी बड़े बुज़ुर्गों का अशिर्वात लिया पुलिस अधिक्षप प्रशान ठाकुर के द्वारा आने वाले त्योहार वा आगामी विधान सभा चुनाओं को देखते वे धमंत्री में सभी राजपत्रित अधिकारी वें थाना प्रभारियों को चाकु बाजी करने वाले आसामाजिक तत्यों के खिलाफ कारवाई करने के सक्थ नर्देश दिये गए हैं जिस पर अतरिक्त पुलिस अधिक शक श्रीमती मधूलिका सिंग के मार्ग दर्शन में लगातार अवयत कारियों से लिप्त लोगों पर कारवाई की जा रही है इसके मध्य नजर अवयद रूप से धारदार हथियार बटंदार चाकु आधी रखने वालों पर नजर रखी जा रही है क्योंकि इस तरह के हथियारों से अपराद घटित करने और अनेक तरह की अप्रिये घटना घटित होने की संभावनाय बढ़ जाती है बता दें कि कई ओनलाइन शॉपिंग साइट से भी इस तरह के हथियार मगाए जाने की सूचना पर साइबर सेल के जरीए तकनीकी जानकारी हासिल कर ऐसे व्यक्तियों की लिस्ट तयार की गई है जिन्होंने इस प्रकार के हथियार मगवाए है खोड की छात्रावास में आनियमत्ताओं को लेकर ग्रामीडों में काफी नाराजगी है इस दौरान आज जांच के लिए छात्रावास पहुचे आदिवासी साहयक आयुक्त विश्वनात रेड़ी को ग्रामीडों ने बंधक बना लिया कि एक नहीं सुनी ना ही जाच कर आई बिते दिनों यही चात्रवायास प्रबंधन की लापरवाही से एक चात्र की तबियत खराब हो गई थी जिसकी जाच करने के लिए आदिवासि सहायक आयुक्त विशुनात रेड़ी खोड चात्रवास पहुचे थे जहां गुस्साई ग् में एक दिवसिधरनफ प्रदोशिन किया बता दे हैं कि सफाई करिम्चारियों ने अपने वेतन में बढ़ोत्री करने के लिए इस दोराण करिम्चारियों ने सरकार के खिलास जम करनारे बाजी की और चुनाआँ वहिशकार करने की बात कही है सुरजपूर में सिक्षिका से परिशान होकर स्कूल के बच्चे धरने पर बैठे हैं स्वामी आत्मनंद स्कूल में पदस्षिका इच्छा गुपता को हटाने की मांगी जारी इस दौरान बच्चों ने सिक्षिका पर बत्तमीजी करने चात्र को प्रतारित करने का आरोप लगा है साथी बच्चों ने सिक्षिका को हटाने के लिए SDM के नाम एक ग्यापन भी सौपा है ग्राम पंचायद देवपूर और मरोणा इस्थित हाई स्कूल में स्मार्ट लाब स्थापना के नाम पर जिला पंचायद सदसी की ओर से दी गई तीन लाग पचास जार की राश्री ब्रश्चराचार की भेट चड़ गई है दसर्ण सप्लायर के दारा स्कूल में महस्थ दो लाब ट्रेवल के साथ तीन अलमारी स्कूल में भेजी गई है पंचायद के सरपन सचिफ का दबाव बनाकर सारी राश्री सप्लायर ने अपनी खाते में डलवाली फिलाल पंचायत के पास सप्लायर के द्वारा क्या सामान भीजा गया है इसको लेकर ना तो कोई जानकारी है ना ही तीन लाख पचास जार की राशी का कोई फाइल मौजूद है अब पंद्रवित जीला पंचायत जो पंद्रवित आता है उस निधी से हमको आदेशिस तोर पर जानकारी मिली और जानकारी मिलने के बाद जो साडे तीन लाख रुपिया ता जो सिकरिती आदेश हमको मिला था उस साडे तीन लाख के सिकरिती मिलने के बाद हमने उस फाइल को मंगवाए मंगवाने के बाद जो पहले किस्ट डलती है पंद्रावीत में क्या है पहले समान क्राय होता है उसके बाद एक किस्ट डलती है और उसके बाद जब संपुन रूप से समान तयार होता है उसके बाद उस फाइल का दूसरा किस्ट जमा होता है तो इसका क्या हुआ था पहले किस्ट जब रासी आई हमने समान को देखा तो हम उसको तैयार करने के लिए तो साड़े तिन लाख रुपे जिला पंचाज 15 वित के नीदी से जमा आदेश के तौर पर आया था और वो दोनों की स्टेक साथ हुआ और हमको कहा गया कि हमारे इतने इतने समान है हमको दिखाया गया नौकरी और मुआफजी की मांग को लेकर आज बड़ी संख्या में ग्रामिड कॉंग्रिस विधाया खेलना सिंग और जिलाव पाधियक्ष नरेश रजवाले की नेतरत में अनिश्ट कालीन धरने पर बैट गए ख़दान को खुलने के लिए बड़े स्थ पर ग्रामिडों के जमीन ली गई थी जमीन को लेने के बाद नियम के अनुसार ग्रामिडों को मुआफ़े के साथ नौकरी देने का वादा किया गया था जो कि अभी तक पूरा नहीं हुआ है जिसके चलते ग्रामिड अनिश्ट क चलते लेके ग्राम रसेडी निवासी के द्वारा नाबालिक बच्ची के साथ नूद वीडियो वाइरल किया गया है थाना सिटी कोटवाली ने आरोपी के खिलाफ अपरात के सबूत पायजवाने पर तलब कर घटना से इस संबंद में पूछताच की तो इसमें आरोपी ने जुर्म स्विकार किया है जो इसके बाद पुलिस ने आरोपी के खिलाफ कारवाई करते हुए उसे गिरफतार कर लिया प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी के बस्तर आगमन और तीन अक्टूबर को लालबाग मैदान में होने वाली आम सभा की तैयारियों में भारतिय जंता पार्टी अपनी पूरी ताकत जोक रही है भारती राश्री पाध्यक्ष लता उसेंडी ने महिला मोर्चा कारे करताओं के साथ शहर में कई अलग-अलग समाज की महिलाओं से सबपर किया महिला आरक्षन बेल संसद में बिना किसी गतिरोद के पारत कराने वले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की आम सभा में आने के लिए उन्हें आमंत्रत किया काकेर शहर में अंजुमिन इस्लामिया कमिटी के द्वारा जशने ईद मिलाद उन नभी के अवसर पर मुस्लिम कमिटी ने जुलूस निकाल कर जन्दिन मराया बता दें कि काकेट जिले में जशनेईद मिलादुन नभी के अवसर पर मुस्लिम समाच के द्वारा विभिन आयूजुन किये गए जिसमें बड़ी संख्या में मुस्लिम समाच के लोग समिलत हुए राजदानी राइपूर पहुचे सांसद मलिकार जुन खडगे बता दें कि मुख्यमंतरी भूपेश भगेल ने स्वामी विवेका नंद पर उनका स्वागत किया है जिसके बाद मलिकार जुन खडगे और मुख्यमंद्री भुपेश बगेल ने वलौदा बाजार में कृशक सहश्रमिक सम्मिलन में भाग लिया 36 गर विधान सभा चुनाओ के पहले भारती जुनता पाटी परिवर्तन यात्रा निकाल का प्रदेश की सरकार को घेरने और जुनता से करीब बढ़ाने का काम कर रही है इसी बीच वाजबा की परिवर्तन यात्रा के समापन और पाटी कारे करताओं में चुनाओ को लेकर जोश भरने के लिए 30 सेतंबर को प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी प्रदेश के दौरे पर आ रहे हैं तौरान बिलासपुर के साइंस कॉलेज मैदान में आयुजूत होने वाली सभा की तैयारियां जोडशोड से चल रहे हैं मुख्यमंत्री भूपेश बगेल ने अपने निवास कारेयले से वर्चूल वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से 32 किलोमेटर लंबी सड़क, कोलियारी, खोर्चा दोनर, जोड़तराई मुख्यमार्क का वर्चूल भूमी पूजन किया जहां मुख्यमंत्री भूपेश बगेल ने भूबी पूजन कर बड़ी सवगाद दिया में सुविधा अपलब्द होगी आनंत चतुरदशी इदे मिला दित्यादी पर्वों को मना कर शांती का टापू बस्तर की मिसाल को कायम रखने के लिए समाच के सभी लोगों से मिलकर सक्रिय सहभाकिता निभाने की अपील की गई कलेक्टर विने दयाराम के ने बैठक में कहा कि जिले में सभी आयोजनों के लिए सदैव ही लोगों का सहयोग मिलता रहा है इसी तरह निरनतर सहयोग अपिक्षित है साथी उन्होंने कानून विवस्था बनाए रखने के लिए जिला प्रशासन तथा पुलिस प्रसाशन को सहयोग देने का आगरे करते हुए नियमों का पालन करने पर जोड दिया जगदलपुर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है कुदाल गाओ में नलजल योजना में काम के लिए रखे गए सामान को चोरी करने वाले आरोपी को पुलिस में गिरफतार किया है देसल 25 सतंबर को नलजल योजना के कमचारी दिनेश भद्रे के घर में रखे सावान जी आई नल सौकिट एलबो लोहे के रोड वसमेथ 21,220 रुपे चोरी कर फरार हो गया था पुलिस ने कारवाई करते हुए आरोपी को गिरफतार कर नियाईक रिमांट पर भेश दिया है एक तरफ देश जहां आजादी का अमरत महुतसव बरा रहा है तो वही दूसरी तरफ आजादी के 36 साल के बाद भी बलरामपुर जिले के जनपत पंचायद वाडरोफ नगर के ग्राम पंचायद हरी गामा की ग्रामीर मूल भूठ सुविधाओं से कोसो दूर है केंदर सरकार और राग्जे सरकार मंडरे का कारे के लिए सालाना हजारों करोड रुपे खर्च कर रही है ताकि हर गाहों तक मूल भूठ सुविधाय पहुश सके लेकिन सरकार के विकास के दावे कहीं दूर दूर तक नजर नहीं आते जिस सड़क की बात हम कर रहे हैं वो सड़क काग्जों में तो कई बार बन चुकी है और इसी सड़क की एवज में सरकार से मोटी रकम भी वसूली जा चुकी है लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही है लाखो रुपे पंचायद के द्वारा निकाले गए हैं लेकिन ग्रामीडों का कहना है कि सड़क की समस्या के बारे में हमने पंचायद के प्रतिनिधी वजन प्रतिनिधी सही क्षेत्रिय विधायकों को कई बार इसकी जानकारी दी और अध गुजरना पड़ता है रोड इतनी खराब है कि आनजवाने में दिक्कत का सामना हर दिन करना पड़ता है बारिश के मौसमें आवगवन पूरी तरह से ठप हो जाता है जिसके बाद सिक्षा भी पूरी तरह से प्रभावित होती है लेकिन जनपत सीयोर से जब इस समस्या के बारे में बात करनी चाहिए तो उन्होंने साफ मना कर दिया साथी सर्पंच और सच्चिफ का कहना है कि पंचायत की खाते में पैसा नहीं है जब पैसा आएगा तो रोड बन जाएगा मैं अपने पांच साल जो भी हो गया यह मुख्यमार्ग जो है केनवारी से लेके कोटी लोधी और डारीडी दहबोरा साइड जाता है तीन से चार गाउं को जुडता है इस रोड का अभी तक इसका कोई काम नहीं हो पाया है इतना बड़ा बड़ा आप देख पा रहे होंग लेकिन लोग काम करते हैं कितना दस टाली गिराएंगे मूरम निकालने के लिए सो दोसो चार सो टाली का मूरम सो करते हैं इसके बाद पिर इसमें कार नहीं करवा रहा है है जगदलपुर में शाशन की आदेश का उलंगन करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरिफतार किया है दरसल बोदगाट पुलिस टीम के द्वारा कलेक्टर महादेव के द्वारा 23 सतंबर को आदेश पारित करने आरोपी सबुको आगामी एक साल के लिए जिला बस्तर सीमा वरती जुले की निश्काशित किया गया था जिसका पालन नहीं करते हुए आरोपी की ओर से 26 सितंबर को जगदलपुर शहर में प्रविश करते हुए शाशन प्रशाशन के आदेश का उलंगन करते पाये जाने पर आरोपी संजु को गिरिफतार किया गया है जिसके बाद थ अबरुक्लिबने रेए इंदिया वोईस के साथ, नमस्काल.